आज भवानी नगर पूल स्टेशन के में कॉर्डन सर्च ऑपरिशन कंड़क्ट किया गया संतोष नगर डिवीजन के दौर इसमें लगवाग दो सोसे अधिक पूलिस ऑफिसर्स पाटिसिपेट किये चालिस टूवीलर जिनके कागजात सही नहीं पाए गया उनको पकड़ा गया है उसकी जाच की जा रही है साथ रावडी सीटर्स को भी जो इस इलाके में रहते थे उनको भी काउंसिलिंग के लिए बुलाया गया है कॉडन सर्च का हमारा मकसद आवाम के बीच में पूलिस जाकर उनसे मिलकर उनकी जो तकलीफें हैं उसको जानना साथ ही साथ हमारी जो कुछ जरूरते हैं वो भी उनको बताना माहौल को अच्छा बनाए रखने के लिए अमन और सांती बनाए रखने के लिए यह जरूरी है कि जो कोई भी बाहर से आये अगर अन्नोन है अगर उसके बारे में लोगों को पता नहीं है तो पुलिस को उसकी जानकारी दें जिससे की कोई भी बाहर का आदमी आके हमारा माहौल खराब न कर पाए साथ ही ये भी जरूरी है कि जब भी आपको कोई जरुरत हो तो आपको पता होना कि आपका एक दोस्त पुलिस हमेशा 100 डायल नंबर पर अवेलिबल रहता है जब भी आपको इसकी जरुरत हो आप पुलिस को कॉल करके उससे मदद ले सकते हैं इन सारी चीजों को बताना और हमारा जो पबलिक के साथ रिलेशन है उसको और अच्छा बेहतर करने के लिए कोशिस करना यही हमारा इस कॉड़न सर्च का मकसद है तैंक्यू कॉड़न सर्च का जो मकसद है वो पबलिक का भरोसा पुलिस में होना जो भी लोग इस तरह के काम में जा रहे हैं उनके उपर केस बुक करके उनको पनिस्मेंट इंसियोर किया जाएगा लेकिन आप ये देखिए कि अगर पिछले चार साल का आप रेकॉर्ड देखेंगे तो हैदराबाद में हर साल पिछले साल से क्राइंग कमता जा रहा है इसलिए ये कहना उचित होगा कि इस तरह के चीजों से असर होता है हाँ इसका असर धीरे धीरे होता है निश्चित रूप से इसका असर हो रहा है और पॉजिटिव असर हो रहा है उनको काउंसेलिंग किया गया है हमने रावडिसीटर की काउंसेलिंग अभी कुछ दिन पहले अपने आफिस में भी बुला के की है देखिए हमारा ये मानना है कि हर आदमी को एक बहतर एक अच्छा जीवन जीने का मौका देना लेकिन अगर वो इस मौके के बावजूद भी नहीं सुधरता है तो कानून के हिसाब से उस पर सक्त कारवाई होगी इसमें 200 से ज़्यादा पुलिस में और ऑफिसर्स मिलके पार्टिसिपेट किये है जिस दिन से एलेक्शन डिक्लियर होता है उस दिन से लग जाता है ये डीटेल मैं आपको आफिस में दूंगा लेकिन केसेज रेइस्टर हो रहा हैं साथ जोन में भी हो रहा है पुरे भैदराबाद सिटी में हो रहा है जो कोई भी मॉडल कोड का वाइलेशन करेगा मॉडल कोड कंड़क्ट को मॉनिटर करने के लिए रिटर्निंग आफिसर के सुपरवीजन में एक मॉडल कोड कंड़क्ट आफिसर की का appointment किया जाता है और जिस किसी को भी कोई भी ऐसा मौका लगता हो उनको ये संदे हो कि सक हो कि ये model code का violation है तो वो उनको complain कर सकते हैं साथ में ही election commission के द्वारा एक e-vizil नाम का एक internet portal भी बनाया गया है जिस पे भी आप अपनी सिकाय दर्ज कर सकते हैं e-vizil